तो अपना इसमें क्या चल रहा था? मोल कंसेप्ट चल रहा था ना पिछली क्लास में। थोड़ा सा पढ़ा था हमने, उसके बाद आप लोगों का टाइम हो गया था तो फिर आपको छोड़ दिया था। आज हम थोड़ा आगे स्कोर बढ़ाते हैं, मोल कंसेप्ट। और देखो मोल कंसेप्ट जो है ना, मोल अवधारणा, उसके अंदर हमने किया कि मोल शब्द किससे आया है, इसका अर्थ क्या है। उसके बाद मोल अवधारणा में आपको मेन तीन पॉइंट याद रखने थे। कौन से? कि एक तो मोल निकालने का फॉर्मूला, और मोल निकालने का फॉर्मूले में क्या लिखा है बताओ, क्या लिखा है? हाँ, पदार्थ की मात्रा बटे उसका अणुभार, या परमाणु हो तो परमाणु की मात्रा बटे उसका परमाणु भार लिखते हैं। वो मोल निकालना, सबसे पहले आपको मोल ही निकालना है। अगर मोल नहीं दे रखा तो आपको मोल निकालना है, ये ध्यान रखना है। अब मोल निकलने के बाद एक पॉइंट याद रखना है, अगर परमाणु या अणु पूछ लें तब हमने लिखा है कि एक मोल में परमाणु या अणु या आयन कुछ भी हो, उनकी संख्या हमेशा अवोगाद्रो संख्या के बराबर होती है। और अवोगाद्रो संख्या का मान कितना होता है याद रखना, एग्जाम में पूछ सकते हैं, छह पॉइंट जीरो दो तीन दस की पावर तेईस। इतने अणु या परमाणु या आयन होते हैं किसमें? एक मोल के अंदर। एक कहते हैं ना एक मोल आयन, इसका मतलब इतने आयन है। एक मोल अणु, इसका मतलब इतने हैं। एक मोल परमाणु, इसका मतलब इतने एक मोल के अंदर हैं। और कई ध्यान रखना, कई किताबों में है ना छह पॉइंट जीरो दो दो दे रखा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर दो दो आ जाए दो दो कर देना, तो ज्यादा फर्क नहीं, दो तीन दो दो। कई किताबों में दो दो दे रखा है, जैसे एनसीईआरटी में यहाँ दो दो लिख रखा है, और जैसे स्टैंडर्ड किताबें उसमें दो तीन लिखा हुआ मिलेगा, तो कोई दिक्कत नहीं है वो। लेकिन छह पॉइंट जीरो है, ध्यान रखना, ये टू थ्री दस की पावर तेईस इतने परमाणु अणु या आयन होते हैं एक मोल के अंदर। और फिर हमने कहा था कि अगर आयतन पूछ लें तब ध्यान रखना कि एक मोल में आयतन कितना होता है, एनटीपी पर बाईस पॉइंट चार लीटर होता है। एनटीपी पर एक मोल गैस का आयतन होता है बाईस पॉइंट चार लीटर। इसके हिसाब से हमें फिर आगे अलग अलग क्या करने क्वेश्चन, और हमने इस पे प्रश्न भी किए थे पिछली बार, पीछे अपने जैसे इस पीछे जो क्लास थी उसके अंदर हमने किए थे। अब देखो आज लिखो इसके आगे, फिर आगे इसके आगे क्वेश्चन लिखो और प्रश्न में लिखो, एक ये लिखो कि बारह ग्राम कार्बन में इलेक्ट्रॉन की संख्या बताइए। ये पूछ ले, मान लो बारह ग्राम कार्बन में इलेक्ट्रॉन की संख्या बताइए, अभी आ गया। तो इलेक्ट्रॉन की संख्या, परमाणु, अणु कुछ पूछ ले, सबसे पहले आप मोल निकालो। तो बारह ग्राम कार्बन में कितने मोल होंगे वो चेक करना है। तो मोल की संख्या क्या लिखोगे कि मोल की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, बारह पदार्थ की मात्रा, अब कार्बन का परमाणु भार बारह, उत्तर क्या आ गया एक मोल। अब एक मोल कार्बन है और आपको पता है एक मोल कार्बन में कार्बन की संख्या, एक मोल कार्बन में कार्बन की संख्या कितनी आएगी? अवोगाद्रो संख्या के बराबर। एन ए ए मतलब अवोगाद्रो, एन मतलब नंबर, अवोगाद्रो संख्या कितनी है? छह पॉइंट जीरो दो तीन दस की पावर तेईस। इतने परमाणु है कार्बन के एक मोल में, तो बारह ग्राम कार्बन में इतने परमाणु हैं कार्बन के। अब आपको पता है कि एक कार्बन में, एक कार्बन में इलेक्ट्रॉन की संख्या, अब कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना है? छह, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन कितने हैं कार्बन में? छह, तो एक कार्बन में छह इलेक्ट्रॉन है, सिक्स इलेक्ट्रॉन। अब एक कार्बन में छह इलेक्ट्रॉन, हमारे पास कितने? एक मोल कार्बन है, यानी इतने कार्बन है, इतने में कितने होंगे? तो यहां लिख देंगे एक मोल कार्बन में इलेक्ट्रॉन की संख्या, एक मोल कार्बन में इलेक्ट्रॉन की संख्या, तो क्या लिखोगे? यहां छह इलेक्ट्रॉन एक कार्बन में, इतने में कितने होंगे? गुणा अवोगाद्रो संख्या आ जाएगा दस की पावर तेईस। इतने इलेक्ट्रॉन होते हैं किसमें? कितने इलेक्ट्रॉन? एक मोल कार्बन में इलेक्ट्रॉन की संख्या आ गई। इस तरह से एग्जाम में कुछ भी पूछ ले तो आपको करना आना चाहिए, ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कर सकते हो ना, ये जल्दी उतारो ये। हाँ, इसके बाद देखो अगला एक प्रश्न और करके देखें, मिटा दूं ना ये, अगला एक क्वेश्चन और देखो, और इसमें लिखो और लिखना 96 ग्राम, 96 ग्राम ओजोन में ऑक्सीजन परमाणुओं, ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या बताइए, ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या बताइए। छियानवे ग्राम ओजोन में ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या बताइए। अब यानी ओजोन के अणु नहीं निकालने, ओ के परमाणुओं की संख्या निकालनी है। तो पहले ग्राम में दे रखा है, मोल निकाल लो, तो ओजोन के मोल की संख्या, ओजोन के मोल की संख्या बराबर कितना है? छियानवे ग्राम बटे, अब ओजोन का अणुभार निकालें तो कैसे निकालो बताओ ओजोन का अणुभार? यू ओ का भार सोलह, तीन ओ है, सोलह सोलह सोलह, सोलह तीन अड़तालीस, फोर्टी एट, अड़तालीस आ गया ना ये, अड़तालीस से इसको डिवाइड कर दें, कितना आ गया? अड़तालीस दूनी छियानवे, कितना आ गया? दो मोल। इसका मतलब ओजोन के मोल की संख्या दो मोल आ गई। इसका मतलब दो मोल ओजोन में, ओजोन में ओजोन के अणुओं की संख्या, अणुओं की संख्या कितनी आएगी? दो मोल है, एक में अवोगाद्रो संख्या के बराबर, इसको गुणा कर देंगे दो से। इतने अणु है ओजोन के, छियानवे ग्राम ओजोन में इतने ओजोन के अणु आ गए। अब एक ओजोन में, एक ओजोन ओ थ्री में ओ यानी ऑक्सीजन की संख्या कितनी है एक में? तीन ही तो है। एक ओजोन में ऑक्सीजन के परमाणु तीन ही तो है। अब इतने ओजोन में कितने होंगे? तो गुणा तीन से गुणा कर देंगे। तो क्या लिखोगे? दो मोल ओजोन में ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या बराबर। तो क्या लिखोगे? एक मोल में तो ये हैं, ये दो मोल में तो इतने हैं ओजोन के अणु, और एक ओजोन में तीन है तो गुणा क्या हो जाएगा आगे? तीन और लग जाएगा, गुणा तीन। तो इतने क्या आगे? ओ यानी ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या आ गई छियानवे ग्राम ओजोन में, ये ध्यान रखना आप। और तीन से भाग दोगे तो ओजोन की संख्या आ जाएगी, तीन हटा दो तो इतने क्या दो मोल में ओजोन के अणु आ जाएँगे। इस तरह से आपको निकालना आना चाहिए, कर सकते हो ना ये। इसके बाद देखो, मिटा दूँ ये। अब कई बार एग्जाम में एक प्रश्न ये आता है, ये भी मोल से संबंधित ही है। किससे है? ये मोल से रिलेटेड प्रश्न है जो आपको थोड़े से ध्यान रखने हैं। जैसे एक ये लिखना कि कैल्शियम कार्बोनेट के विघटन से, के विघटन से दो मोल CO2 प्राप्त करने के लिए, प्राप्त करने के लिए कितने ग्राम, कितने ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट की आवश्यकता होगी, आवश्यकता होगी। तो कितने ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट की आवश्यकता होगी? कैल्शियम कार्बोनेट का विघटन कराएँ तो हमें दो मोल CO2 प्राप्त करनी है, इसके लिए कितने ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट तोड़े? अगर ऐसे आ जाए ना, और एग्जाम में ध्यान रखना, प्रश्न जो आएँगे ना तो रिएक्शन ऐसी आएगी जो पर्टिकुलर सबको पता हो। रिएक्शन लिखेंगे, लिखेंगे तो लिख देंगे आपको। जैसे यहाँ लिख दें कैल्शियम कार्बोनेट टूटे, और ये एक प्रसिद्ध रिएक्शन है, कैल्शियम ऑक्साइड प्लस क्या बनता है CO2। अगर ये रिएक्शन है, इस रिएक्शन के बारे में आप अलग-अलग जानकारी बता सकते हो। यूँ कह सकते हो कि एक मोल यानी एक है, एक मोल कैल्शियम कार्बोनेट टूटा तो एक मोल क्या बन गया? कैल्शियम ऑक्साइड, और एक मोल क्या बन गया? CO2 का निर्माण हो गया। यही तो है, यही तो है ना। अब एक मोल में, अब कैल्शियम कार्बोनेट का, अब आगे एक पॉइंट लिखा देंगे आपको, किसी अणु का जो अणुभार होता है ना, उतने ग्राम उसके एक मोल के बराबर होता है। जैसे कैल्शियम कार्बोनेट का निकालें अणुभार, कैल्शियम का 40, कार्बन का 12, ओ का सोलह अड़तालीस, अड़तालीस और 12 60, 60 और 40 100, यानी 100। तो 100 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट एक मोल होता है। इसका मतलब ये लिख दो आप कि 100 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट, और इसका निकालोगे 40 और ओ का 16 है, कितना हो गया? छप्पन ग्राम, छप्पन ग्राम कैल्शियम ऑक्साइड बनता है। और CO2 का कितना होता है निकाल लो, कार्बन का 12, ओ का सोलह, बत्तीस, बत्तीस और बारह चौवालीस, चौवालीस ग्राम। इसका मतलब यूँ कह सकते हो एक मोल कैल्शियम कार्बोनेट टूटा, एक मोल, एक मोल कैल्शियम ऑक्साइड और एक मोल क्या बनता है CO2 का निर्माण। अब यूँ कह दें कि 100 ग्राम टूटा कैल्शियम कार्बोनेट तो छप्पन ग्राम क्या बना कैल्शियम ऑक्साइड, और चौवालीस ग्राम क्या बना CO2। आपसे क्या पूछा है कि दो मोल CO2 प्राप्त करनी है। अब ये एक मोल तो ये एक, ये एक, अगर कह दूँ CO2 दो मोल तो CaO भी दो मोल हो जाएगा, कैल्शियम कार्बोनेट भी क्या हो जाएगा दो मोल हो जाएगा, दो मोल। इसका मतलब दो मोल CO2 प्राप्त करने के लिए हमें दो मोल CO2 के लिए दो मोल चाहिए कैल्शियम कार्बोनेट, और एक मोल में कितने ग्राम होते हैं 100 ग्राम, दो मोल में कितने होंगे 200 ग्राम, यूँ लिखेंगे। इसका मतलब कि 200 ग्राम हमें कैल्शियम कार्बोनेट तोड़ेंगे ना, तब 88 ग्राम यानी दो मोल कितना हो गया 88 ग्राम, एक मोल में 44, दो में अट्ठासी, अट्ठासी ग्राम CO2 या दो मोल CO2 प्राप्त होती है। और आपसे क्या पूछा है कितने मोल या कितने ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट की आवश्यकता हो, कितने 200 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट की आवश्यकता रहेगी। ठीक है ना, ऐसे इस तरह से करनी है इसको। लिखो जल्दी से, कर सकते हो ना यूँ। एक प्रश्न और लिखो, इसी रिएक्शन के ऊपर एक क्वेश्चन और लिखो, और प्रश्न लिखो और लिखो दो पॉइंट दो पहले एक मिनट रुको, पहले ये लिखो कैल्शियम कार्बोनेट के विघटन में, ये पूरा लिखो, कैल्शियम कार्बोनेट के विघटन में, के विघटन में 2.24 लीटर CO2 प्राप्त करने के लिए, प्राप्त करने के लिए कितने ग्राम, कितने ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट का, कार्बोनेट का विघटन करना पड़ेगा, विघटन करना पड़ेगा। तो कितने ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट का विघटन करना होगा अगर हमें 2.24 लीटर CO2 प्राप्त करनी हो। अब देखो, कैल्शियम कार्बोनेट टूटा, क्या बना? कैल्शियम ऑक्साइड प्लस क्या बन गया? CO2 का निर्माण हो गया। इसका मतलब यूँ पीछे वाले की तरह एक मोल, तो यहाँ एक मोल और यहाँ एक मोल, या यूँ कह दें 100 ग्राम, 100 ग्राम तो ये ये छप्पन ग्राम, ये क्या है? चौवालीस ग्राम, इसका बार चौवालीस। और आपको पता है एक मोल गैस का इतने कितना? बाईस पॉइंट चार, इसका मतलब बाईस पॉइंट चार लीटर गैस होगी ये। एक मोल का मतलब क्या हो गया? बाईस पॉइंट चार लीटर आयतन है CO2 का एक मोल का। अब हमें क्या है, चौवालीस ग्राम यानी बाईस पॉइंट चार लीटर प्राप्त करने के लिए आपको 100 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट की आवश्यकता है। अगर कहते 2.24 लीटर प्राप्त करना हो, कितना? 2.24 लीटर प्राप्त करनी है CO2। अब पहले से कितनी कम होगी? 10 गुना कम होगी ना, 22.4 से 2.24, 2.2 आ गया, मतलब 10 गुना कम होगी। तो 10 गुना कम किया हमने इसको, तो इसको भी 10 गुना कम करना पड़ेगा। कितना हो गया? 10 ग्राम। तो 100 का 10 गुना कितना है? 10 ग्राम। इसका मतलब 10 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट तोड़ोगे ना, तब 2.24 लीटर क्या बनेगी? CO2 का निर्माण होगा। इस तरह से रिएक्शन के ऊपर बेस्ट एग्जाम में प्रश्न पूछे ना, तो आपको निकालने का तरीका आना चाहिए ये तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको कोई नहीं बताएगा ये चीजें। कहीं देख लो आप, देखोगे ना आप यूट्यूब वगैरह वीडियो देख लेना, आप देखते तो रात दिन देखते ही हो, नहीं देखते बताओ? यूट्यूब पर देखते हो ना वीडियो, रात दिन लगे रहते हो आप। हाँ, तो उसमें मोल आप सर्च करना, मोल कंसेप्ट, तो वहाँ पर आपको ये मिलेगा मोल इतना अणु परमाणु, ये बस कर करा के लास्ट पंद्रह बीस मिनट आधे घंटे में कर करा के दो चार परसेंट करा के रो दो करके खत्म। ये चीजें आपको वहाँ नहीं मिलेगी। और एग्जाम में इन्हीं पे प्रश्न बनता है अधिकतर, मोल में पूछ लेंगे घुमा के, फिर सब इतना घुमा के पूछा सब चित, सब नहीं पूछा कि मोल ये होता है, इतने परमाणु होते हैं, इतने अणु होते हैं, सब हंस के आ रहे हो, सब ये चित हो जाएँगे। तो ये आपको करना आना चाहिए। एक प्रश्न और लिखाओ, चलो एक क्वेश्चन और लिखो, ये करके बताना आप। जब तक आप सही सही नहीं करेंगे तब तक मैं लगा रहूँगा। कर लोगे ना? हाँ, तो देखो एक प्रश्न ये लिखो, H two plus O two, two H two, two H two, ये आ गया। अब प्रश्न लिख दिया, क्या लिखा कि एक मोल जल H2O प्राप्त करने के लिए, प्राप्त करने के लिए कितने लीटर हाइड्रोजन की आवश्यकता होगी? कितने लीटर हाइड्रोजन की आवश्यकता होगी एक मोल जल प्राप्त करने के लिए? कितने लीटर हाइड्रोजन की आवश्यकता होगी? अब देखो रिएक्शन लिखिए ये। Two H two plus O two क्या बन गया? टू एच टू ओ ये दो मोल। अब आप H और जल ले लो, इसकी हमें आवश्यकता ही नहीं है। दो मोल, यहाँ भी क्या बन रहे हैं? दो मोल। अब कह दिया जल का एक मोल प्राप्त करना है तो यहाँ एक मोल कर दें। हमें एक मोल चाहिए तो यहाँ भी क्या हो गया फिर? एक मोल। अगर ये दो काम में आ रहा है, दो बन रहा है तो ये एक बनाना चाहिए तो एक चाहिएगा हमें, एक मोल। और एक मोल का इतना कितना होता है? बाईस पॉइंट चार लीटर। क्या पूछा आपको? एक मोल जल प्राप्त करने के लिए कितने लीटर हाइड्रोजन की आवश्यकता? एक मोल जल प्राप्त करने के लिए एक मोल हाइड्रोजन की आवश्यकता। और एक मोल हाइड्रोजन में कितने लीटर होते हैं? बाईस पॉइंट चार लीटर। उत्तर क्या आ गया हमारा? बाईस पॉइंट चार लीटर हाइड्रोजन की आवश्यकता होगी। हो जाएगा नहीं? इजी से है। थोड़ा सा आप दिमाग को कंसंट्रेट करके थोड़ा सा इस चीज़ को सोच के करो, आराम से हो जाएँगे, कोई दिक्कत नहीं है इन प्रश्नों में। सबको करने आनी चाहिए। जल्दी लिखो, जल्दी करो, हो गया ना? इसके बाद एक प्रश्न और लिखो, और लिखाता हूँ। जब तक आप सही नहीं करेंगे तब तक यूँ ही चलता रहेगा। यही लिख लो वापस, एच टू ओ वाला एक एग्जाम्पल और लिख लो इसी तरह से। Two H two plus O two और क्या आ गया? टू एच टू ओ में आधा मोल जल प्राप्त करने के लिए, प्राप्त करने के लिए, जल प्राप्त करने के लिए कितने ग्राम ऑक्सीजन व कितने लीटर ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी?
की आवश्यकता होगी? कितने लीटर ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी? ये देखा है। अब वापस वही लिख लो, रिएक्शन लिख के उसको आप लिखते जाओ, बस अपने आप हो जाएंगे ये। एक बार करके दिखाओ आप, मैं, मैं करता रहूंगा ना, आप भी करके दिखाओ एक बार। हाँ, आपके पास दो मिनट का टाइम है, तब तक मैं इसको थोड़ा पॉज कर देता हूँ। चलो, हाँ तो कर लिया। अब बताओ, बताओ क्या लिखूं यहाँ? हाँ, दो मोल, ये हाँ एक मोल, इसका दो मोल बन रहा है, यही तो है। क्या चाहिए आपको? आधा मोल जल चाहिए, इसका एक मोल कर दें, धीरे धीरे करते जाओ, एक साथ मत करो। एक मोल, इसका आधा मोल और इसका एक मोल, यूं। अब इसको आधा मोल कर दें, आधा मोल, इसका एक बटे चार, इसका और आधा हो गया, एक बटे चार मोल, और इसका आधा मोल। यूं कह सकते हो दो मोल जल के अणु के लिए एक मोल O2, दो मोल H2 चाहिए। एक मोल जल के लिए आधा मोल O2, एक मोल H2 चाहिए। आधे मोल जल के लिए एक बटे चार मोल यानी पाव, एक बटे चार मोल O2, आधा मोल H2 चाहिए। ये दो है तो ये दो है, तो ये आधा, तो ये आधा, एक ही बात है। अब क्या पूछा है कि आधे मोल जल प्राप्त करने के लिए कितने ग्राम O2 की आवश्यकता होगी? अब एक बटे चार मोल में O2 कितने होते हैं? अब आपको पता है O2 का अणुभार कितना होता है, सोलह सोलह बत्तीस, बत्तीस ग्राम है ना O2 बराबर एक मोल होता है। ये तो है ना, बत्तीस ग्राम O2 में कितने हैं? एक मोल। अब एक बटे चार मोल में कितने होंगे? बत्तीस, कितना हो गया? आठ चौका बत्तीस, आठ ग्राम। आठ ग्राम में एक बटे चार मोल, सोलह ग्राम में आधा मोल, और चौबीस ग्राम में पूर्ण मोल यानी तीन बटे चार, और बत्तीस ग्राम में एक मोल। ये मतलब आठ ग्राम चाहिए O2, यानी एक बटे चार बराबर आठ ग्राम होता है। एक बटे चार मोल में आठ ग्राम, तो आठ ग्राम चाहिए आपको ऑक्सीजन। उत्तर क्या आ गया? एक तो आठ ग्राम। अब आपको पता है कि एक मोल का आयतन कितना होता है? बाईस पॉइंट चार। तो एक बटे चार मोल का कितना होगा? तो बाईस पॉइंट चार गुणा एक बटे चार, तो बाईस पॉइंट चार का चौथा हिस्सा कर दो कि मोल का एक का बाईस पॉइंट चार, तो मोल का चौथा हिस्सा, तो आयतन का चौथा कर दो, चार से भाग दे दो इसको, तो कितना आ गया?
कितना आ गया ये? इसको छह चौका चौबीस, छह से पाँच चौका बीस बीस, दो बच गए, है ना? तो पॉइंट, फिर बीस, पाँच चौका बीस, एक, ऐसे। जो भी आ रहा है, पाँच पाँच चौका बीस, पाँच दस, ठीक है, इतना ना? पाँच पॉइंट पाँच एक क्या आ गया? लीटर आ गया इतना। इतना लीटर ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी। इस तरह से आपको निकालने आनी चाहिए। कर सकते हो ना ये? इस तरह से कोई भी रिएक्शन आगे पीछे लिख देना आपको। ऐसे रिएक्शन लिख दें कितने कौन आ, तो रिएक्शन लिख के आप उसके नीचे लिख लो, इसका एक काम आ रहा है, इसका दो आ रहे हैं, इसका जो भी आ रहा है लिख लो। एक मोल है तो इतना उसका अणुभार उसके एक पहले दो लाइन लिख लो नीचे, एक दो लाइन और लिखो और इसमें लिखो किसी अणु या यौगिक का अणुभार, किसी अणु या यौगिक का अणुभार उसके एक मोल के बराबर होता है। किसी अणु या यौगिक का अणुभार उसके एक मोल के बराबर होता है, उसके एक मोल के बराबर होता है। फिर एक, एक पॉइंट और लिखो, किसी परमाणु का परमाणु भार, किसी परमाणु का परमाणु भार उसके एक मोल के बराबर होता है। किसी परमाणु का परमाणु भार उसके एक मोल के बराबर होता है। ये दो पॉइंट याद रखनी है। कहने का मतलब है, कहने का अर्थ क्या हुआ कि जल है H2O, अणुभार कितना इसका अठारह आएगा ना, H का एक और एक दो और ऑक्सीजन का सोलह, अठारह हो गया। इसका मतलब अठारह ग्राम अणुभार अठारह है तो अठारह ग्राम जल एक मोल के बराबर, अणुभार अठारह है तो अठारह ग्राम जल एक मोल के बराबर। कहते हैं CO2 का अणुभार निकालें, कार्बन का बारह, ओ का सोलह दूनी बत्तीस, कितना हो गया चौवालीस, अणुभार चौवालीस है CO2 का, तो चौवालीस ग्राम एक मोल के बराबर होगा। तो जो अणुभार आएगा ना वह उसके एक मोल के बराबर होता है। जैसे कार्बन का भार बारह परमाणु है, परमाणु का परमाणु भार यानी बारह उसके एक मोल के बराबर, यानी बारह ग्राम कार्बन में एक मोल होता है। इस तरह से ऑक्सीजन का परमाणु भार सोलह, तो सोलह ग्राम ऑक्सीजन में क्या है एक मोल के बराबर होता है। इस तरह से आपको करना है, कर सकते हो ना ये। तो ये अपना यहाँ तक जो है ना ये मोल वाली चीजें होगी। और मोल अवधारणा जो है ना पीछे वाले अपने क्लास में मोल कंसेप्ट पढ़ा है, थ्योरी वाला पार्ट कर लिया, थोड़े क्वेश्चन भी किए, आज थोड़े अलग से क्वेश्चन किए हमने, किस तरह से रिएक्शन टाइप क्वेश्चन आ जाए तो आप कैसे करो, करने का तरीका क्या है, कर सकते हो ना आप ये। तो ये अपना मोल वाला टॉपिक यहाँ पर क्या हो गया आज ये पूरा हो गया ये। तो इस पे आप और प्रैक्टिस भी करो अपने हिसाब से, पर्सन बनाओ इच्छा से, आप बना मेहनत करो अपने हिसाब से, निकालो, निकालोगे तो आपके आराम से क्लियर हो जाएगा सारा ये, ठीक है ना। चलो ठीक है, आप इसके बाद अगला टॉपिक लिखो फिर आप।